मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस video में class 12th के बच्चों के लिए पूरा का पूरा रियल पेपर उतार दिए हैं। पेपर लीक हो चुका है मेरे प्यारे बच्चों, और जो वीडियो पूरा देख लेंगे समझ लीजिए उनका बेड़ा पार हो जाएगा, वो बच्चे 100 में 100 पा जाएंगे। तो वीडियो पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि आज आपके लिए सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रहे हैं। ये जो वीडियो देख रहे हो पेपर लीक हो चुका है मेरे प्यारे बच्चों, अभी से तैयार कर लो, सारा का सारा पूरा का पूरा पेपर सॉल्व करके ले आए हैं, ठीक है ना। अगर मेरा वीडियो जो बच्चे देखेंगे वो समझ लीजिए कि पूरा का पूरा नंबर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एकदम धमाकेदार क्वेश्चन के साथ। पूरा का पूरा <clears throat> ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे इसी video में, ठीक है ना। और जो बच्चे तैयार करेंगे मेरी गारंटी है वो 100 में 100 जरूर पाएंगे। देखो, अगर आपको बोर्ड एग्जाम में सारे सब्जेक्ट का पूरा का पूरा पेपर देखना है तो आप इस चैनल से जुड़ें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, ठीक है ना। तो ये जो आपका वीडियो है, तो 22 फरवरी का ये जो पेपर है मेरे प्यारे बच्चों, आप इस वीडियो को पूरा देखना अगर बोर्ड एग्जाम में 95% स्कोर करना है तो, ठीक है ना। चलिए पहला देखो, सारा का सारा वीडियो देख लेना, अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर देना अगर उनका हित चाहते हो तो, ठीक है ना। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें सभी बच्चे। देखो, भाषा योग वासिष्ठ के लेखक, तो भाषा योग वासिष्ठ के लेखक हैं राम प्रसाद निरंजनी। कौन है दोस्तों? राम प्रसाद निरंजनी जी। सदल मिश्र की रचना, सदल मिश्र की रचना कौन की थी? नासिकेतोपाख्यान ने सदल मिश्र की रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रकांता संतति कृत की विधा है। चंद्रकांता संतति कृत की विधा है उपन्यास। ओके, अगला है, बालकृष्ण भक्त संपादक थे। ये किसके संपादक थे? हिंदी प्रदीप के जो है ये संपादक रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, वासुदेव शरण अग्रवाल की रचना कौन के, किसने किया था? तो वासुदेव शरण अग्रवाल की रचना साहित्य और समाज ने। ठीक है, कितनी नावों में कितनी बार काव्य कृति है, ये अज्ञेय की रचना है। छायावाद की प्रमुख विशेषता श्रृंगारिक भावना का पूर्ण अभाव। ठीक है, दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष, दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष 1951 ईस्वी में हुआ था। ठीक है ना। हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, तो हिंदी का प्रथम महाकाव्य पृथ्वीराज रासो को माना जाता है। मैथिली शरण गुप्त की काव्य कृति है, तो मैथिली शरण गुप्त की काव्य प्रेमाम्बुज प्रवाह है। कौन है दोस्तों? प्रेमाम्बुज प्रवाह। दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देखिए, ये जो गद्यांश है मेरे प्यारे बच्चों, इस गद्यांश को आप जरूर तैयार कर लेना। जैसे आप कोई भी गद्यांश आएगा तो 3 बार उसे पढ़ना और ये गद्यांश आप जरूर तैयार कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने वाला ये प्रश्न है, ठीक है ना।
अगर आपने इसको नहीं तैयार करा तो समझ लीजिए बोर्ड एग्जाम से आप बहुत ज़्यादा चूक जाओगे और अच्छा नंबर पाने से आप चूक जाओगे, ठीक है ना। जैसे जो पेपर लीक हुआ था यूपी बोर्ड में, जो बच्चे फर्जी मान गए थे वो तो बेकार हो गए, लेकिन आप लोग सभी बच्चे ये ज़रूर तैयार करें, ठीक। जैसे कभी कभार होता क्या, लीक हो जाता है, लेकिन सब वो अफवाहें मानते हैं, तो अफवाह मत मानना, आ जाता है मार्केट में और आ गया ना तो सब देख लो पूरा का पूरा। मातृभूमि पर निवास करने वाले मनुष्य राष्ट्र का दूसरा अंग है। पृथ्वी, पृथ्वी हो मनुष्य न हो तो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। पृथ्वी और जन दोनों के समन्वय से ही राष्ट्र का स्वरूप संपादित होता है। जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। पृथ्वी माता और जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी के पुत्र हैं, ठीक है ना। तो ये हमारा है। और इसका जो गद्यांश लिखना है, एक प्रश्न दो अंक के होते हैं। इसका गद्यांश लिखने के बाद आप लेखक का नाम लिखना, फिर रेखांकित अंश की व्याख्या करना, ये जहाँ से जहाँ तक रेखांकित है इसकी व्याख्या कर दो या वही चीज़ लिख दो। एडजेक्टिव उतार दोगे तब भी आपको पूरा नंबर मिलेगा। पृथ्वी और जन दोनों को मिलकर क्या कहते हैं, ठीक है ना। तो देखो यहाँ लिखा है पृथ्वी और जन दोनों समन्वय से ही राष्ट्र का स्वरूप संपादित करते हैं, ठीक। पृथ्वी कब मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त कर लेती है, तो यहाँ जन के कारण पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त कर लेती है। ऐसे खोज खोज के सारे आंसर आप दे सकते हो, ठीक है ना। एक एक पॉइंट का आंसर आप दे सकते हो। दिए गद्यांश, दिए गए दिए गए पद्यांश पर आधारित मुख्य प्रश्नों के, तो ये पद्यांश भी आप दो तीन बार पढ़ना और इसे पढ़ने के बाद इसका क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चन नीचे दिए रहेंगे पांच, और इन पांचों क्वेश्चन का आंसर आप अपने कॉपी में दे सकते हो, ठीक है ना। फिर देखिए ये यहाँ पे, यहाँ पे जो है एक साहित्यिक परिचय, साहित्यिक परिचय में आपको कैसे देना है जरा ध्यान देना। तीन साहित्यिक परिचय आएगा, तीन में से आपको एक लिखना है। Professor G Sundar Reddy, Acharya Ram Hazari Prasad Dwivedi, doctor A P J Abdul Kalam, तीन में से एक लिखना है। आप तीनों तैयार कर लेना बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। इसमें से एक भी तैयार कर लो आप फंस जाएगा, गारंटी है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, क्योंकि ये रियल पेपर है, ओरिजिनल पेपर आउट कराया है। जैसे यहाँ पे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का संक्षिप्त परिचय, तो संक्षिप्त परिचय में आप यहाँ से यहाँ तक लिखना पूरा, ठीक है ना, संक्षिप्त परिचय देना। उसके बाद जो है निम्नलिखित में से किन्हीं एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी काव्य कृतियों पर प्रकाश डालिए। तो ऐसे ही आप देखो इसमें जब भी इसे लिखना तो आप एक बार संक्षिप्त परिचय देना, उसके बाद एक पेज बढ़िया से बना के लिख देना, ठीक है ना, एक पेज पूरा कहानी बनाकर लिख देना, बाकी आपको ऐसे लिखना है। निम्नलिखित में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी काव्य कृतियों पर प्रकाश डालिए। जयशंकर प्रसाद हैं, महादेव वर्मा जी हैं, सच्चिदानंद हीरा वात्स्यायन अज्ञेय जी हैं। तो यहाँ पे जो है जयशंकर प्रसाद का पूरा का पूरा लिखेंगे, ठीक है ना, पूरा पूरा काव्य कृति लिख देंगे। और संक्षिप्त में पहले ऐसे लिखना है, उसके बाद जो है उनकी कहानी बनाकर लिख देना है, ठीक। फिर ध्रुव यात्रा कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, अधिकतम शब्द 80 वर्ड लिखना है, तो यहाँ पर 80 वर्ड लिखेंगे। पंचलाइट हम बहादुर कहानी का सारांश लिखिए, ठीक है ना। तो आप केवल पंचलाइट पढ़ के चले जाओ बस। स्वपठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक खंड के प्रश्न का उत्तर दीजिए। आप ये हर जिले का अलग अलग होता है, आप जिस जिले के हो उस जिले के अकॉर्डिंग ये पढ़ना, ठीक है ना। मुक्ति यज्ञ है, इस तरीके से त्यागपतिक है, सत्य की जीत है, आलोक वृत्त, जैसे प्रयागराज वाले आलोक वृत्त लिखते हैं, तो अपने ही जिले का खंड काव्य लिखना। अगर किसी दूसरे जिले का आप लिखोगे तो आपको बिल्कुल नंबर मिलने वाला नहीं है, ठीक है ना। फिर देखो, दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो यहाँ पे जो संस्कृत है इसका आपको संस्कृत में एकदम बढ़िया से वह दिव्य इसे सिद्धांता वैयक्तिक जीवनस्य अभ्युत्थानाय प्रयुक्ता आसन, इसका पूरा आप हिंदी में अनुवाद कर लेना, ठीक है। उसके बाद संदर्भ का, ये संदर्भ जो देख रहे हो, संदर्भ पूरा लिखना इसका, श्लोक का भी संदर्भ और हिंदी में अनुवाद लिखना। फिर मुहावरे लिखना, एक का मुहावरा देना है, ठीक है। और ये सभी बच्चे स्क्रीनशॉट लेते जाएं इसका। अपठित गद्यांश देखिए, 10 नंबर में आपको एक गद्यांश आएगा, उसमें से च-, 5 प्रश्न रहेंगे, ठीक है ना। एक एक प्रश्न 5 प्रश्न बनेंगे, एक एक प्रश्न एक एक अंक के होंगे, ठीक। नए सिलेबस के अकॉर्डिंग ये आपको नया मिलेगा कुछ। निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके लिखिए। तो यहाँ पे देखिए, सकल सकल का संपूर्ण और खंड हो जाएगा, अंश अंशु का भाग्य और किरण हो जाएगा। निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो सही अर्थ लिखिए। धरा के भू पृथ्वी, एक ही का लिखना है, मैंने यहाँ पे आपको तीनों का लिख के दिखा दिया। निम्नलिखित गद्यांशों में शब्द का सही चयन कीजिए, जिनका कहीं अंत न हो उसे हम अनंत कहते हैं, ठीक। जानने की इच्छा रखने वाले को जिज्ञासु बोलते हैं। फिर इधर देखिए, निम्नलिखित में से किसी, आ, दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। तो आप दो वाक्य शुद्ध करके लिख देना, एकदम सरल चीज है। श्रृंगार रस तथा वीर रस का लक्षण और उसका एक उदाहरण दीजिए। अभी देखिए, जैसे जिस दिन पेपर होगा ना, शाम को हम आपको 6 बजे यही पेपर डालेंगे, एकदम पूरा का पूरा पेपर वायरल हो गया है, समझ लीजिए, ठीक है ना। श्लेष अलंकार अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार का लक्षण और उदाहरण लिखिए। तो एकदम रट के जाना। सोरठा छंद अथवा कुंडली छंद का अलंकार लिखना है, इसे भी रट के चले जाना। समाचार पत्र में प्रकाशित विज्ञापन के आधार पर लिपिक के पद पर नियुक्ति करने हेतु ऋण प्राप्ति हेतु बैंक के शाखा प्रबंधक, ऋण प्राप्ति के लिए एक तैयार करके चले जाना बस।
ठीक है ना। ऋण प्राप्ति के लिए आप क्या करोगे मेरे प्यारे बच्चों, एक तैयार कर लेना बस, केवल एक, ठीक है ना। एक तैयार करके चले जाना, एकदम एग्जाम में धूम मचा दोगे। फिर उसके बाद निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर भाषा शैली पर निबंध, आप क्या करो ना, प्रदूषण पर और जनसंख्या नियंत्रण पर या आतंकवाद, इनमें से कोई एक पढ़ के चले जाओ, एग्जाम में फोड़ कर नंबर लाओगे मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है ना। तो ये आपका गेस पेपर रहा है, आप इसे जरूर तैयार करना, बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।